एक नए वीडियो में दोस्तों इस वीडियो में आज हम लोग एक आर्च फ्रेम बनाएंगे जो की राउंड फ्रेम भी बोल सेकते हो आप लोग माल की कमी होने की वैसे ये हम लोग कटिंग नहीं कर पाए तो इस वैसे ऐसे ही तेड़े ही इसको जॉइन्ट कर लेंगे ये फॉल्चाल है 7 इंच का इसको जॉइन्ट कर लेंगे और साइड में तो अलग से जैसे होता है नॉर्मली वैसे ही हो जाएंगे तो दोस्तो ड्राय होने के बाद हम लोग सिधा फिनिसिंग में ग्रैंडिंग मारने के लिए चले जाते हैं इसको हाथ से फील करके एकदम बरावर राउंड को एकदम अराम से रखना पड़ेगा कि नहीं तो दरवाजा देखने में अच्छा नहीं लेगा राउंड बरावर होना चाहिए वैसे ही जल्दी जल्दी इसको घिस लेंगे घिस लेने के बाद दोस्तो आगे प्रोसेस दिखाते हैं आप लोग इसको पहले घिस लेते हैं इसको ग्रैंडिंग में हम लोग 60 नंबर पेपर से इसको घिस रहा हूं दोस्तों घीचते समय ध्यान रखिए कहीं पे भी उंच निच ना रहे ग्रेंडिंग को बरवर से चलाइए ताकि एकदम बरवर से फिनिसिंग हो राउंड का सेप सही से रहे तो इसके रहने के बाद यह देखिए कुछ ऐसा लगता है फिर हम लोग आ जाएंगे इसको साइड वाला पट्टी जावन करने के लिए इसमें जो वन्टाइट वूड है वो यूज कर रहे हम लोग क्योंकि जोड मजबूत होना चाहिए इसमें हम लोग जो बास का खिली देते हैं खिली को इतना मजबूति से लगा नहीं पाएंगे राउंड है इसलिए तो इसको बॉन्ट को पर हमारा अंदर अंदर है साड़े खिली लगा लेंगे तो दोस्तो खिली भी वो बास का है क्योंकि ऐसे लगली इतना इसका हतोड़ी का मार्ट सेंड नहीं कर पाएगा बास का खिली बेटर रहता है और खिली में ग्लू यानि बॉंटाइट अठा इसको जरूर लगा ल तो दोस्तों यह हो गया अभी इसको सुखने के लिए छोड़ देता है सुखने के बाद इसको हम लोग रहंदा से जो माथा है माथे को फिनिसिंग कर लेंगे माथा कर फिनिसिंग करने के बाद इसको जो ग्रूब दिया था रवीट दिया था इसका वीडियो में सुट नहीं कर पाया त filters किया थाले किन ग्यां ने दिखा रहा था फिर बंदो गया तो दोस्तो वो दिखा नहीं पाएंगे उसके लिए स्वारी और दोस्तो इसको बीट देके फिट छोड़ देंगे फिनिसिंग में बाकी आप समझ जाओगे ये दोस्तो ग्रेंडर ले लिया साथ नंबर पेपर क्योंकि थोड़ा ग्रेंडर भी मारना जरूरी है मानता हो फिनिसिंग अच्छा होता है रेंद में स्लो रेंदा चलाने से लेकिन फिर भी थोड़ा ग्रेंडर मार देने से बहुत बढ़िया रहता है इसलिए इसको थोड़ा ग्रेंडर मान लेते हैं ग्रे दोस्तों इसमें हैवी कुछ काम है नहीं लगता है बहुत टफ है लेकर इतना टफ नहीं है यह जो पाटी का काम है इनका यह दर्वाजा एक एक्स्ट्रा इसमें एड हुआ है पहले इसका पांच दर्वाजा और एक बड़ावाला 7 feet by 8 feet का दे दिया लास्ट में आप लोग देख लेना जितना भी दरवाज है लास्ट में दे दिया आप लोग देख लेजिएगा तो दोस्तो कोई भी सुजा होता है राउन फ्रेम के बाड़े में मुझे इतना पता नहीं ये देखिए ये वाला बीट दिया तो दोस्तो कोई भी सुजा होता है राउन फ्रेम के बाड़े में जरूर से कॉमेंट कीजिएगा क्योंकि मुझे भी इतना नॉलेज है नहीं फिर भी मेरे आइडिया से काम करता हूं मेरा आइडिया ये कोई भी काम अगर मैं देखता हूं कैसे होगा ये पता नहीं लेकिन कैसे करना है इसका आइडिया थोड़ा लगा लेता हूं फिर मैं कर देता हूं ठीक है दोस्तों तो दोस्तों आप लोग भी अगर चाओ कोई भी काम करने के लिए आप लोग भी कर सकते हो एक बार ठान लेना कि हाँ ये काम मुझे करना ही है नहीं तो क्या होगा मज़ा नहीं आएगा तो दोस्तो ये हमारा वीटीम चल रहा है भीट दे रहा हूं इसको भीट देने के बाद इसका काम छोड़ देंगे तो दोस्तो वीडियो में यहां तक अगर आ गए हो तो आप लोग प्लीज लाइब कॉमेंट एंड शेयर कर दीजिएगा क्योंकि आप लोग एक शेयर से मुझे बहुत खुशी मिलता है वीडियो डालने में भी इच्छा होता है बहुत मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए अपना खयाल रखिए धन्यवाद